दोस्तों, हिंदी cinema के जो 60 के दशक के गीत हैं उनके बारे में पहले हमने एक वीडियो बताया था। आज एक और सन उन्नीस सौ तिरसठ में जो फिल्में बनी थी उनके बारे में हम आपको जानकारी देंगे, जो सुपरहिट रही थी और जिन्होंने ठीक-ठाक बिजनेस किया था, उन 10 फिल्मों के बारे में हम आपको आज जानकारी देंगे। यदि अभी अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करते हैं उन्नीस सौ तिरसठ में जो हिंदी फिल्में बनी थी उनमें दसवें नंबर पर थी बंदनी फिल्म। दोस्तों, क्या कमाल की फिल्म थी बंदनी। उसमें Ashok Kumar और Nutan ने काम किया था। उसके गाने भी सुपर डुपर हिट रहे थे। मोरा गोरा रंग लई ले लता जी की आवाज़ में था। एक और गाना था जोगी जब से तू आया मेरे द्वारे, ये भी लता जी की आवाज़ में था, बेहतरीन गीत था। उसके बाद हम बात करते हैं नौवें नंबर पे, तो Gehra Daag Mala Sinha Rajendra Kumar की फिल्म थी। ये भी उस समय ठीक ठाक अच्छी खासी इसने बिजनेस किया था। उसके बाद Mujhe Jeene Do Sunil Dutt साहब की एक बेहतरीन फिल्म थी जिसमें उन्होंने एक डाकू का रोल अदा किया था। उनके साथ Waheeda Rehman थी। फिर उसके बाद जो सातवें नंबर पर फिल्म है वो शिकारी थी। दोस्तों, अजीत और Ragini की फिल्म थी। चमन के फूल भी तुझको गुलाब कहते हैं। दोस्तों, क्या गाना था रफ़ी साहब की आवाज़ में। तो उसके उसे उसके बाद हम छः छवें नंबर छः की बात करते हैं। Tere Ghar Ke Samne Dev Anand साहब की बेहतरीन फिल्म थी। Nutan जी ने उस फिल्म में काम किया था। दिल का भंवर करे पुकार, प्यार का राग सुनो, देखो रूठा ना करो, शानदार गीत थे, सदाबहार गीत है। आज भी जैसे पहले गीत ये सुने जाते थे और गुनगुनाए जाते थे, आज भी उसी तरह से ये गीत गुनगुनाए जाते हैं। Dil Ek Mandir एक फिल्म आई थी उसी दौर में सन उन्नीस सौ तिरसठ में। Rajendra Kumar, Meena Kumari और Raaj Kumar की एक बेहतरीन फिल्म थी। गाने उसके थे, एक टाइटल सॉन्ग था दिल एक मंदिर है, रफ़ी साहब और सुमन कल्याणपुर की आवाज़ में था। हसरत जयपुरी साहब का उसमें जो उन्होंने गीत लिखे थे, तुम सबको छोड़कर आ जाओ, रफ़ी साहब की आवाज़ में था। हम तेरे प्यार में रुक जा रात ठहर चंदा, शैलेंद्र साहब ने ये गीत लिखा था। याद न जाए बीते दिनों की, रफ़ी साहब ने ये गीत गाया था। तो उससे उसके बाद हम बात करते हैं पाँच, ये तो पाँच में नंबर तक हो गया। चार चौथे नंबर पे गुमराह फिल्म आई थी। माला सिन्हा, Ashok Kumar, Sunil Dutt साहब की गुमराह फिल्म भी बहुत बढ़िया चली थी। तो उसके बाद थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, फिर वही दिल लाया हूँ। जी हाँ दोस्तों, जॉय मुखर्जी साहब की बेहतरीन फिल्म थी। ओपी नैयर साहब का संगीत था, Asha Parekh इसमें उन्होंने काम किया था। बंदा पर, परवर थाम लो जिगर, ये गाना रफ़ी साहब, इसके गाने और भी बढ़िया बढ़िया इस फिल्म के गाने थे। ये तो तीसरे नंबर तक की फिल्म थी। उसके बाद जो दूसरे नंबर पे, पे थी प्रदीप कुमार और Bina Rai की फिल्म ताजमहल। जी हाँ दोस्तों, पाँव छू लेने दो, रफ़ी साहब का गाने, रफ़ी साहब के और लता ने और, और बेहतरीन गाने इसमें गाए गए थे। अब बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा उस साल फिल्म चली थी और जिसने सबसे ज़्यादा बिजनेस दोस्तों उस फिल्म ने किया था, उस फिल्म का नाम है Mere Mehboob. जी हाँ दोस्तों, Rajendra Kumar Sadhana की ये बेहतरीन फिल्म थी, सदाबहार गाने इसके भी, Mere Mehboob Tujhe मेरी मोहब्बत की कसम, रफ़ी साहब ने गाना गाया था। ये लता जी ने भी उस फिल्म में सेम गाना गाया था, Tere Pyar Mein Dildar, लता जी की आवाज़ में। E - Husn Jara Jaag, रफ़ी साहब की आवाज़ में ये था। Mere Mehboob Mein Kya Nahin, ये लता और आशा भोसले की आवाज़ में ये गीत था। तुमसे इजहारे हाल कर बैठे, ये गीत भी इस फिल्म का था, रफ़ी साहब की आवाज़ में ही ये गीत था। जाने मन एक नज़र देख ले, लता और आशा जी की आवाज़ में ये गीत था। याद में तेरी जाग जाग के हम, तो बेहतरीन गाने थे फिल्म में, बहुत बढ़िया ये फिल्म थी उस ज़माने में और सुपर डुपर हिट उन्नीस सौ तिरसठ की ये फिल्म सुपर डुपर हिट रही थी अपने ज़माने में। दोस्तों ये आपको वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।